विश्वकर्मा पूजा के समापन के साथ ही हिंदी कैलेंडर के अनुसार आश्विन माह का आगमन हो चुका है, जो भारत में monsoon की विदाई और शरद ऋतु की शुरुआत का प्रतीक है। इस समय मौसम आमतौर पर ठंडा होना शुरू हो जाता है, लेकिन इस साल गर्मी ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। पटना में तेज धूप और उमस के कारण दिन का तापमान 35 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच चुका है। ऐसे में बारिश का कोई नामो निशान ही नहीं है। लोग दिन भर पसीने से तर-बतर हो रहे हैं। mausam vibhag के अनुसार पटना जिले में आज यानी 22 सितंबर को दिन का तापमान 36 डिग्री सेल्सियस से 38 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। सितंबर के आखिरी दिनों में तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के करीब पहुंचकर नया रिकॉर्ड बना रहा है। पुराने रिकॉर्डों को तोड़ते हुए 21 सितंबर 2008 को पटना में अधिकतम तापमान 34 डिग्री सेल्सियस था, जबकि इस साल 2024 में यह 35 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच चुका है। पिछले 16 वर्षों में ऐसा तापमान नहीं देखा गया था। आज का दिन और भी गर्म हो सकता है, क्योंकि तापमान 38 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ने की उम्मीद है। पिछले वर्षों की तुलना में इस साल का सितंबर बेहद गर्म रहा है और फिलहाल राहत की कोई उम्मीद नहीं दिख रही है। आज यानी 22 सितंबर को राजधानी क्षेत्र सहित पूरे जिले में आसमान बिल्कुल साफ और तेज धूप देखने को मिल रही है। इस वजह से दिन का सर्वाधिक अधिकतम तापमान 38 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच सकता है, जबकि गर्मी 40 डिग्री सेल्सियस पार वाली महसूस हो रही है। आज जिले के किसी भी हिस्से में बारिश होने की संभावना नहीं है। 23 सितंबर से पटना में मौसम में एक बार फिर से बदलाव होने की संभावना दिख रही है। 26 और 27 सितंबर को पटना में अच्छी बारिश होने की संभावना है। पटना से local18 के लिए सच्चिदानंद की रिपोर्ट।